हाय फ्रेंड्स, Holi का सीज़न आ गया है तो मैं किस तरह से आलू के पापड़ बनाती हूँ तो आज मैं आपके साथ वही शेयर करूँगी। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने उबले हुए आलू लिए हैं, जिसको मैंने अच्छे से धोकर उबाल लिया है। और अब मैं एक कद्दूकस लूँगी और कद्दूकस से मैं सारे आलू को मैं कद्दूकस कर लूँगी। तो ये मैंने कद्दूकस लिया है। तो आलू को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अगर जहाँ पर भी अगर आपको लगे थोड़ी थोड़ी गुठली है तो आप उसको हाथ से मैश कर दीजिए या आप उसको निकाल भी सकते हैं। बस, अब मैं इसमें डालूँगी सेंधा नमक, क्योंकि मैं ये व्रत के लिए बना रही हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ ज़ीरा। ये ज़ीरा मेरी बेटी डाल रही है।
मैं भी डालूं?
पूरा पूरा। यस thank you मेरी हेल्प करने के लिए। और साथ में चिली फ्लेक्स है, ये मैं आपको बिल्कुल नहीं दूंगी।
क्यों? उसको क्यों नहीं दोगे?
अब इसको हम अच्छे से हाथ से मिला लेंगे।
आपको गंदा जाता है ये खाके।
यस तो यहाँ मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं अपने दोनों हाथों में अच्छे से ऑयल लगाऊंगी और इसकी मैं छोटी छोटी ऐसे पेड़े बना लूँगी।
पेड़? हाँ।
मैं सारे पेड़े बनाकर इस तरह से पहले मैं रख लेती हूँ। ताकि पापड़ बनाते समय मुझे ज़्यादा टाइम ना लगे। तो यहाँ पर मैंने एक पापड़ बनाने के एक रोलिंग बोर्ड लिया है, ठीक है। और इसमें मैंने देखिए एक पॉलीथीन शीट बिछाई है।
मैंने इसको अच्छे से ऑयलिंग से ग्रीस कर लिया है। अब मैंने जो ये पेड़े बना के रखे हुए हैं, इस तरह से एक पेड़ा मैं इस, इसमें रखूँगी। दूसरी शीट मैं इसमें लगा रही हूँ। बस कुछ नहीं करना है, बहुत ही सिंपल। इसको प्रेस करके बस। चलिए अब इसको मैं कितनी आसानी से निकल गया ना। बहुत ही सिंपल मेथड, आप भी ज़रूर घर में ट्राई करिए। देखिए मैंने सारे पापड़ को अच्छे से मैंने फैला दिया है रात भर के लिए, और सुबह ये सूख जाएँगे तो फिर मैं इनको धूप दिखा दूँगी। तो आप इसी तरह आलू के पापड़ बनाइए और होली का मज़ा लीजिए। चलिए फिर नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए take care and bye bye. तो इधर देखिए, ये आलू के पापड़ को मैंने एकदम धूप में रख दिया है और ये रात भर में अच्छी तरीके से सूख भी गए हैं। बस इसको एकदम कड़ी धूप में तीन से चार घंटा हम रखेंगे।
मेरी ड्राइंग भी दिखा दो।
ये देखिए, तो मेरे आलू के पापड़ बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आप भी इसी तरह बनाइए और होली को एंजॉय करिए। Good day.
मुझे?